उल्का पिंड आखिर है क्या? तो सूर्य के चारों ओर, ये जो आप सूर्य देख रहे हैं, इसके चारों ओर चक्कर लगाने वाले पत्थर के छोटे छोटे टुकड़े उल्का पिंड कह, कहलाते हैं। ये जो चारों ओर पत्थर के छोटे छोटे, ये चारों ओर पत्थर के छोटे छोटे जो टुकड़े हैं, ये क्या करते हैं, इस परिधि में चक्कर लगाते हैं। और कभी-कभी ये उल्का पिंड पृथ्वी के इतने नज़दीक आ जाते हैं कि वह पृथ्वी के प्रवृत्ति, मतलब पृथ्वी पर गिरने की हो जाती है। इस प्रक्रिया के दौरान वायु के साथ घर्षण होने के कारण वह गर्म होकर जल जाते हैं। आप देखे होइएगा कि आकाश से एक चमकता हुआ सफ़ेद तारे की तरह कोई पदार्थ अपने पृथ्वी पर गिरता है, उसे हम उल्का पिंड के नाम से भी जानते हैं। तो फलस्वरूप चमकदार प्रकाश उत्पन्न करता है और अधिकतर लोग इस घटना को देख चुके भी होंगे। कभी-कभी कोई उल्का पिंड बिना जले हुए भी पृथ्वी पर गिर जाता है, जिससे धरातल पर, मतलब पृथ्वी के जो स्तर है उस पर गड्ढे का निर्माण होता है और वहाँ पर गड्ढा।